नगर पंचायत ज्वाली में आज नव निर्माजीत अध्यक्षा ममता देवी ने पद एवं गोपनियता की शपत लेकर अपना पदभार संभाल लिया है आज सुबह 11 बजे नगर पंचायत ओफिस में एक विशेश बैठक का आयोजन किया गया जिसमें SDM ज्वाली अरुन शर्मा ने नव निर्माजीत अध्यक्षा ममता देवी को शपत दिलाई इस अफसर पर ज्वाली के विधायक ठाकूर अरजुन सिंग वन नगर पंचायत के विभिन वार्डो के पार्शत भी मुझूद रहे इस अफसर पर विधायक अरुजुन सिंग के ने नव निर्वाजित अध्यक्षा ममता देवी द्वारा शपत लेने के बाद बधाई देते हुए कहा कि सरकार की तरफ से नगर पंचायत के विकास के लिए धन की कोई कमी नहीं आने दी जाएगी उन्होंने जानकारी देकी नगर पंचायत में पानी की स्कीमों के लिए 16 ला करोड की धनराशी सविक्रिक्ट हो गई है जिसका जल ही मुख्यमंति शिल्यांश करेंगे इस नगर पंचायत की नए देक्षा शिरीमति मंपता देवी ने अपने सासमस्त समर्थक पार्षदों सहीत जिसमें शब्त ली है इस्सा लिया और आज शब्त ली है आज से बिदिवत जहां इस नगर पंचायत की देक्स चुनी गई है बही मैं अपनी प्रदेश की सरकार से मानेश्री जैराप ठाकूर जी के माध्यम से इनको बढ़ाई भी देना चाहता हूँ साथ मैं कहना चाहता हूं और इनको एक तुपा भी दिया हिमाचे प्रदेश की सरकार ने कि ज्वाली नगर पंचायत के लिए 16 क्रोड रुपया बीदीबत पानी के लिए मिल गया है। बहुत जल्दी जब भी मन्यमुक्य मंतरी का दौरा होगा इसका अब शुबारम कराएंगे। इसके लिए मैं मस्त पार्षिदों को और ज्वाली नगर पंचायत के नगरवासियों को भी बदाई देता हूं। जैसा कि पहले भी विरुदाय की मंतर दीबी जी नोंको इलेक्टर भुषिद किया गया था। तो आज मुंका शपत ग्रांड समार रखा गया था। जिसके लिए डिसी महलाना मेरको अधिकत किया था। तो आज यही करवे की गई है और मुष्वद लागे है।